हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे और अपनी तैयारी बहुत अच्छे से कर पा रहे होंगे। तो बच्चों SSC GD के लिए बहुत सारे बच्चों का Time Table फिक्स करने के लिए मैंने आपसे बोला था कि मैं एक वीडियो आपको लेकर आऊँगा जिसमें आपका एसएससी का Time Table फिक्स हो जाएगा कि आप किस तरीके से आपको पढ़ना है, किस तरीके से नहीं पढ़ना है। तो भाई हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन लेने के लिए मैंने आपको कहा था कि मैं आपको हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन दिलाकर ही रहूँगा, चाहे कुछ हो जाओ, मैं चाहे मुझे उसके लिए कितनी भी मेहनत करनी पड़ो आपके साथ। तो आपको हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन दिलाना है। उसके पहले आपको बताना चाहूँगा, अगर आप कथनों से संबंधित बातें जानना चाहते हैं तो मैंने दोनों चीज़ आपको बताया। देखिए, अपने मिशन में सफल होने के लिए आपको अपने लक्ष्य के प्रति एक चित्त भाव से समर्पण होना पड़ेगा। अगर आप में ये चीज़ है ना, तो आप गारंटी SSC GD की जो भी आप फॉर्म भरोगे, कोई सी भी वैकेंसी हो, आप उसे निकाल जाओगे। ये वाली चीज़ है ना आपके लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ए पी जे अब्दुल कलाम ने ये कथन कहते कि अपने मिशन में सफल होने के लिए आपको अपने लक्ष्य के प्रति एक चित्त और भाव से समर्पित होना पड़ेगा, यानी उसे संपूर्ण आप अपना हंड्रेड परसेंट दे दीजिएगा। अगर आपने हंड्रेड परसेंट दे दिया ना अपना, तो भाई कुछ नहीं हो सकता, आपका सिलेक्शन होकर ही रहेगा। सौ परसेंट, सौ परसेंट बता रहा हूँ भाई, सिलेक्शन लेकर रहोगे आप। तो ये वाली चीज़ आपके लिए है। हालांकि हर चीज़ मैं बताता हूँ आपको, तो इस चीज़ को आप समझ रहे हैं मैं समर्पण के लिए क्यों कह रहा हूँ। अगर आपने SSC GD का फॉर्म भर दिया ना, तो बिल्कुल छोड़ दो सब चीज़, सिलेक्शन लेना है आपको हंड्रेड परसेंट, और मैं दिलाऊँगा आपको सिलेक्शन बिल्कुल एक नंबर से, एक नंबर से, दो नंबर से नहीं। ये नहीं बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि हमारा ऐसे हो जाए, नॉर्मलाइजेशन मिल जाए। नहीं भाई, इतना, इतने नंबर लेकर आओ अपने कि नॉर्मलाइजेशन आपको बस फ्री में मिल जाए तो बेस्ट है, ठीक है। उससे ज़्यादा अगर आप उसमें करोगे तो कोई फ़ायदा नहीं है भाई। अपने से, अपने से नंबर लेकर आओ, अपने से नंबर लेकर आओ, एट्टी परसेंट, एट्टी परसेंट से ऊपर नंबर लेकर आओ भाई, तभी आपको सिलेक्शन मानना पड़ेगा आपको। अगर आप ऐसे आए ना नॉर्मलाइजेशन के चक्कर में रह गए तो भाई कुछ नहीं होने वाला है, समझ रहे हैं आप। चलिए बात कर लेते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताऊंगा मैं कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि ऐसी ही वीडियो लेकर आता हूँ मैं, तो आपको एक साथ मिल जाए सारी वीडियो। और व्हाट्सअप लिंक हमारा, व्हाट्सअप ग्रुप जो लिंक है हमारा आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक भी हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके वहाँ जुड़ सकते हैं। वहाँ पे डायरेक्टली आपको सब चीज़ बताई जाती हैं। तो बात कर लेते हैं SSC GD की। तो SSC GD की बात कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए, मिशन हमारा जो है SSC GD, SSC GD सन 2022 और 23 वाली जो होता है, डेली जो रूटीन है, मैं आपका डेली रूटीन लेकर आया हूँ। इस तरीके से आपको करना है डेली रूटीन। अगर आप एक अच्छा स्कोर चाहते हैं, आप 80% से ऊपर अगर नंबर लाना चाहते हैं ना, 140 नंबर प्लस लाना चाहते हैं आप, तो डेफिनेटली ये आपको करना पड़ेगा। अगर आप इसे नहीं कर पाते तो भाई मैं उसकी कोई गारंटी नहीं ले सकता आपके सिलेक्शन की कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। आप कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो दो घंटे पढ़ के भी सिलेक्शन ले लेते हैं, कुछ ऐसे तीन घंटे पढ़ के ले लेते हैं, कुछ ऐसे दस घंटे पढ़ते हैं तो भी सिलेक्शन नहीं होता। तो मैं उस चीज़ को इग्नोर कर रहा हूँ कि जो हैवी लेवल के बंदे होते हैं और जो मिनिमम बच्चे होते हैं, मैं एक मिडिल क्लास बच्चे के बारे में बात कर रहा हूँ जिसको ये चीज़ करनी है। तो बात कर लेते हैं। देखिए, आप अगर मैं मान लूँ आपको सुबह चार बजे यदि आप खड़े हो जाते हैं तो सुबह चार बजे आपको खड़ा हो जाना ही होगा। चार बजे के बाद आप पाँच बजे तक एक घंटा मैं आपको दे रहा हूँ रीजनिंग का, रनिंग का, सॉरी रनिंग कर लीजिएगा आप एक घंटे में। एक घंटे में आप रनिंग कर लीजिए, रीजनिंग नहीं पढ़ना, हाँ रनिंग करना है आपको एक घंटा, एक घंटा आपको रनिंग करना है कि चार से पाँच बजे तक आप रनिंग कर पाइए, क्योंकि एकदम अगर आप पढ़ोगे ना, एकदम अगर आप किताब में जाओगे तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। उसके लिए एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है, रनिंग, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो मतलब जिन्हें अभी लास्ट मौका मिला है, मतलब जैसे तीन साल बढ़ गई है आपकी एज बढ़ी है इसमें, तो बहुत बच्चे ऐसे हैं जिन्हें मौका मिला है तो उनकी रेस भी ज़रूरी है भाई, रनिंग ज़रूरी है उनके लिए। तो आप एक घंटा पहले रनिंग करके आते हैं, सुबह उठते हैं, फ्रेश होते हैं, एक घंटा रनिंग करके आते हैं। एक घंटे में रनिंग वनिंग करने के बाद आप उसके बाद सात बजे, सात बजे आप बैठ जाना है आपको। अगर सात बजे से दस बजे तक मैं बता रहा हूँ आपकी क्लास होगी, आपको जो कोचिंग वगैरह जानी है, जो भी कोचिंग आप ऑनलाइन पढ़ रहे हैं या आप, आप कहीं जाके पढ़ रहे हैं किसी भी टीचर से, तो आप सात बजे से दस बजे के बीच तक ये काम आप पूरा ख़त्म कर लीजिएगा अपना। रनिंग करने के बाद सात बजे से मैं आपको बिल्कुल फोर्स नहीं करूँगा, ये बिल्कुल ऐसा Time Table है जो मैं भी फॉलो कर चुका हूँ, ठीक है। उसके बाद ग्यारह बजे आने के बाद ग्यारह बजे और से दो बजे तक आपको मैं बता रहा हूँ, उस बीच आप थोड़ा बहुत टहल भी सकते हैं, बिना टहले तो कुछ नहीं होगा, लेकिन मैंने वो चीज़ बीच में मेंशन नहीं करी आपकी। ग्यारह बजे से दो बजे तक आप मैथ और रीजनिंग दोनों पढ़ सकते हैं। मैथ और रीजनिंग, मैथ और रीजनिंग किस तरीके से पढ़ने हैं वो भी मैं वीडियो लेकर आऊँगा आपको कि किस तरीके से आपको मैथ की प्रिपरेशन करनी है, किस तरीके से रीजनिंग की प्रिपरेशन करनी है। तो मैथ और रीजनिंग आपको करने हैं, आपको पढ़ना है चैप्टर वाइज, मतलब क्लियर करने हैं ये वाली चीज़ें। बात कर लेते हैं तीन बजे। जब तीन बजे से और चार बजे तक आपको हिंदी को देना है। हिंदी बहुत ज़रूरी है आपके लिए, आपके सिलेक्शन में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है हिंदी, तो आपको हिंदी को देना है। मैं इंग्लिश इसमें इग्नोर करके चल रहा हूँ, ठीक है। आप इंग्लिश कर सकते हैं इंग्लिश वाले, और हिंदी वाले हिंदी कर सकते हैं। तो ज़्यादातर मैं इंग्लिश और हिंदी दोनों बता रहा हूँ यहाँ पे। आप तीन बजे से चार बजे तक हिंदी का जो है पोर्शन क्लियर कर सकते हैं। बात कर लेते हैं चार बजे से पाँच बजे के बीच जो है आपका, आप मतलब खेल सकते हैं, बैठ सकते हैं, मतलब अपने को मतलब रिलैक्स कर सकते हैं किसी भी तरीके से। चार बजे से पाँच बजे का टाइम मैंने आपको खेलने वगैरह का रख लिया, खेल लो या आप एक्सरसाइज वगैरह जो भी आपको करनी है वो आप समझ रहे होंगे। तो चार बजे से पाँच बजे के बीच आप ये चीज़ करिए। उसके बाद छः बजे, छः बजे से आठ बजे तक आप जनरल नॉलेज को दीजिएगा। जीएस को देनी है आपको छः बजे से और आठ बजे तक, समझ गए। यानी दो घंटे आपको जीएस को देने हैं, तभी आप कुछ कर पाएंगे। दो घंटे तो मिनिमम आपको देने ही है। बात कर लेते हैं आठ बजे से और आठ बजे के पैंतालीस मिनट तक आप जो है आप ईटिंग फूड वगैरह जो आप खाना चाहते हैं वो आठ बजे से आठ बजे के पैंतालीस मिनट के अंदर आप ख़त्म कर लीजिएगा। जो आपका डिनर वगैरह है, जो भी आपको कुछ करना है वो आप रोटी वोटी खाना खा खाना वाना खा के अपना फ्रेश हो सकते हैं, बिल्कुल तैयार अपने पढ़ने के लिए रेडी। उसके बाद नौ बजे से दस बजे तक मैं आपको बताऊंगा कि करंट अफेयर, करंट पे विशेषकर ध्यान रखना है। अगर जनरल नॉलेज आप पढ़ रहे हैं तो करंट पर विशेषकर ध्यान रखना है, बहुत ही अच्छे लेवल की करंट आती है। तो ये नौ बजे से दस बजे तक आपका करंट अफेयर का पोर्शन होगा, यहाँ पे ये कंप्लीट हो जाता है। फिर आप साढ़े दस बजे से दस दस आठ तीस मिनट का मैं आपको गैप दे रहा हूँ। फिर आप साढ़े दस बजे से आप ग्यारह बजे तक टेस्ट लगाइए, मौखिक टेस्ट। मौखिक टेस्ट लगाने बहुत ज़रूरी है। अगर आप अच्छा स्कोर चाहते हैं तो मौखिक टेस्ट बिना लगाए आप अच्छा स्कोर नहीं कर सकते, तो मौखिक टेस्ट जरूर लगाइएगा आप यहाँ पे। तो ये साढ़े दस बजे से ग्यारह बजे तक आप मौखिक टेस्ट लगा सकते हैं। अब कहोगे आप कि साढ़े दस से ग्यारह बजे तक कौन सा मौखिक टेस्ट होगा? भाई आप अलग अलग लगा सकते हैं। मान लिया जैसे आपने रीजनिंग का लगा लिया पच्चीस क्वेश्चन का, आपने ये बीस क्वेश्चन का जो आपका है तो आप उसे लगा सकते हैं। तो अलग अलग पोर्शन का लगा सकते हैं। जैसे मान लिया आपने मैथ पढ़ा तो मैथ के बीस क्वेश्चन लगा, आपने तीस मिनट में अपना वो लगा लिया, फिर आपने अगले दिन रीजनिंग का लगा लिया। इस तरीके से आपको ये टेस्ट जरूर देने हैं। उसके बाद ग्यारह बजे के और बारह बजे के बीच में आपको बताता हूँ रिवाइज, जो भी आपने पढ़ा है उसका रिवीजन करना है आपको ग्यारह बजे से बारह बजे तक, और बारह बजे सो जाना है। ये शेड्यूल है आपका, चार बजे उठना। और रिवाइज ज़रूर करें। और ये आप लाइन मैंने आपके लिए दी है सक्सेस होने के लिए, तो ये पढ़ लेना आप। तो ये Time Table है आपका, मेरे हिसाब से ज़्यादा हार्ड नहीं है, बहुत ही नॉर्मल है जो आप कर सकते हैं बिल्कुल। अगर आपको चाहिए ये नौकरी, S S F, S S B, आपकी कोई सी भी अगर नौकरी चाहिए तो भाई ये डेली रूटीन आपको करना पड़ेगा। और मैं नहीं मानता इस रूटीन को बहुत ही मतलब हार्डली, लेकिन मैं आपका अच्छी प्रिपरेशन करा दूंगा। इस तरीके से अगर आप पढ़ोगे ना तो डेफिनेटली आपको सिलेक्शन आपका कोई नहीं रोक सकता, ये मैं आपकी गारंटी से कहता हूँ। तो thank you for watching this video. Video पसंद आई तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। धन्यवाद।